देश्वर में होली की रौनक दिखाई दे रही है चार तस्वीरों के जर्ये हम आपको दिखाते हैं कि किस तरह से होली में पूरी तरह से रगे हुए है उजैन के महाकाल इश्वर मंदिर में होले उटसप मनाया जा रहा है वरंदाबन के बाके बिहारी में लोग जम कर होली खेलते हुए दिखाई दे रही है चंडिगर में पूलों की होली खेली गई तो वहीं जम्मू कश्मीर के सामा अंतरास्टे सीमा पर बियस अफ जवानों ने स्थाने लोगों के साथ मिलकर होली का कुछ इस तरह से जश्ट मनाता तो देश भर में किस तरह से होली की रौनक है जार तस्वीरों के जरिये आप समझ सकते हैं मंदिर में भगवान की पूजा अर्चनाज विशेश तौर पर विशेश आर्ति की जा रही है तो ब्रंदावन में होली के रंगों में सराबोर दिखाई दे रहा है हर कोल चंडीगर में फूलो की होली खेली है महलाओं ने तो ब्रंदावन जवान भी कहां पीछे रहने वाले हैं यहां पर भी जवानों ने होली खेली है एक दूसरे को रंग लगा कर होली की शुपकामनाई दी है अब आपको ग्राउंड जिरो पर लिए चलते हैं मेरे सहियोगी मेरे साथ चुड़ गए है चरन सिंग सहरावत दौरका से हमारे साथ हैं कुलवन सिंग यमना नगर से संजे वर्मा सेंट्रल दिली से हमारे साथ चुड़ गए हैं सबसे पहले संजे आपके पास मैं आती हूँ क्या होली का देहन हो चुका है सेंट्रल दिली में तस्वीरे दिखाईए ईटरोंस्ट्ष भाँ इन समय है वो बारा बजे के आसपास अखाधाये बारा ही है इन्तियार में है कि कब होडिका जहन हो उक कि होडिका जहन पराणी प्रमपरा चलिया रही है इसके अरणा किशप को पहलाज इसको आजनती आग लटाया गयता और उसकी जो हुआ थी वो जल गई तो उसी किस्टे लेकर होडिका जहन मना जाता है लेकिन फिलाल अभी की बात सब्सक्राइब के लिए तो थोड़ी सी आवाज में थोड़ी से दिक्कत हो रही है आप इसको दुरूस्त कर लीजिए फिर मैं आपके पास आओंगी एक बाद चरन सिंग के पास चलते हैं चरन मैं आपके पास आपके पीछे देख पा रही हूं कि कुछ महलाएं वहां पर बात करिए उनसे क्या उटसब है जी बुलकुल दिली के दौर का मौजूद है और यह महिलाओं आप देख सकते हैं इन महिलाओं को देखकर ही आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आपकी बाहर होली का जसनिस इस तरीके से मना रही है गाना-गाना सुन कर दिया है होलियां अच्झे पलावा आशा मा तेरे तेरंग पहाँ होलियां आप अच्छी उली अजलावा आशा माते पे रंग पावा खोल यादा बदला मैं अजलावा पी बलकुल हम दिली के दौरका में मौजूद हैं और इस तरीके से जो महिलाएं गाना गा रहे हैं इससे انधाज है अटार जा सकता है कि यहाँ पर जो तिहार होते हैं वो बलकुल अलग तरीके से मनाये जाते हैं चाहें चटपुजा की बात करें चाहें होली की बात करें या दिबाली की बात करें चाहें कोई भी कोई भी कोई भी कोई भी तिहार उसकी बात करें लेकिन यहां पर जो तिहार होते हैं वह अलग यहां पर आये हैं क्योंकि यह जो एक द्वार का जो जगा है वह अपने आप में अलग जगा है क्या किक्收im अब भी अभी अभी यह नहीं अभी अब और तरी किसे सद्सक्रण को डानिए करती हैं और ऐसे डांस करना रंगों से खेल rupees कि और आ इसके बाद वोरी इसके प्राइट सब्सक्ता आज कल हमने छोड़ दिया था इसको और हम दुबारा इस दिश्टी को दुबारका में यहां जो हमारी जो सोसाइटी है, यहां पर हम लोग सब लोग दुबारा से मिलके हमने इसको मनाना किया सोसाइटी के रूप में पहले सिंह कि अप क्या कहेंगे? यह festival तो एक बहाना होता है कि सब लोग मिल लेते हैं आपस में और सब लोग मिलते हैं आपस में और डांस करते हैं, खुश्या मनाते हैं, इससे कि बस एक मिलना जुलना हो जाता है और हमारी संस्कृति को हम इस तरह संभाल कर रख रहे हैं और आज हमने एक अलग तरीके की होली भी खेली है, जिसे एक सेल्फी होली कहा जा सकता है, हमने पूजा की तो सेल्फी बनाई, हमने डांस किया तो सेल्फी बनाई, तो इस तरीके से हम अपनी सेल्फी और अपने वीडियो दूसरों को भी भेज सकते हैं, जिससे कि वो भी दे अज हम लोगों ने साभी दौर का देरी स्टेट से हैं और यहां पर हमागी सुसाइटी में बहुत सार फैसिबल हर साल ऐसी मनाए जाते हैं चाहे वो होली हो चाहे कोई और भी फैसिबल हो ठीक है चरण हम देख पा रहे हैं और एक नया वर्ड सेल्फी होली यह दौरका की महिलाओं ने इस वर्ड को इजात किया है कि आज सेल्फी होली भी खेली गई है ताकि जो बहार वे देशों में इनके रेलेटिवस रहते हैं उन तक पहुँचाई जा सके वो तस्वीरे कि इन्होंने किस तरह से यहां पर होली मनाई है शरत भारदवाज आपके पास मैं आऊँगी पालम से मारे साथ जुड़े हुए हैं शरत क्या वहां पर होली का दहन हो चुका है यहाँ पालम इलाके में पहुंचे हैं पालम गाउं में यह लिका देहन हो रहा है और ये देखिए ये दर्शकों को हम दिखाना चाहते हैं जी दिली अनिशार पर कि पालम के युवाओं ने पालम के बजुरूओं ने जो मेहलाओं ने पहले पूजा रचना किया उसके बाद यहां होली का देहन हो गया है और यह कहते हैं कि पूर्णीमा की साम को जो होली का जयन होती है अगले दिन रंगों का तिवार होगा उससे दुमदामच के साथ दुमदादाके के साथ मनाएंगे लेकिन इससे पहले तो कि सुबह से मैंलाएं पूजन का पूजन कर रही थी उसको लेकर और साम जैसे जैसे सुम महरत आया क्योंकि च्छे बजकार 21 मिनिट का स हMore जिससे यह बहुत हो चाहते हैं और उसको फिर पिर अपने घर ले स्वार्म दौर का से होलि का सुब कामने अगा सारे देश्वासियों को नमस्कार और जो पनलव है यह सामाजिक और धार्मिक समरस्ता का परव है ठीक है लाटूंगे मैं आपके पास आप अपने दश्कों को कुलवन्थ सिंग के पास लिए चलते हैं जो यमुना नगर से हमारे साथ जुड़े हुए हैं कुलवन्थ आपके पीछे में तस्वीरे देख रही हूं कि यहां पर होली का दहन हो चुका है बिल्कुल यहां पर जो हुली का दहन का योजन किया गया था वो चुका है और यहां पर माहिलावों और पुर्सों ने जो हुली का जब दहन किया उसकी परिकर्मा की पुजा अर्चना की और उसके बाद यह हुली दहन कर दिया गया है मेरे कीख मेरे की आप तस्वीरें देख सकतें कि यहां पर जो आसपास के जो जो इस तरह हो स्वifen lagi के अधरा में एक आस्वेशए sonra such a जो होली का दहन है यह जो और करण जो राक्षषत थे पर्ला क्वा Πरवती के थे उनका पुतर जो परलाजी थे वह हमेशा अभुआन विश्णु का नाम जाप करते रहते थे हमेशा हरी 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 वह मेरा नाव लोग क्योंकि मैं सर से बड़ा हूँ इस विश्व में मेरे से कोई नहीं है उस समbn फिर झब राश्र अगर अगनी में भी बैठेगी तो उसको आगनी लगेगी तो उसके बाए गया बज़ाँ की तरफ से ऐसा कुश्मा स६ढ्लाइगा नागनी ती हो ओलिका आगनी ने ठभड लिया और प्रणाजी ज्युत वह उसने बाशी कई जैसे पीछे हूली का आप देयान हुई आजी आप लोग सामिल केस्ट में क्या करना जो देखिए हूली का परविक पुरानिक मानेताओं के नुसार पर माना जाता है